हेलो फ्रेंड्स, जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेर करेंगे बिहार के फेमस चमपारण मतन की रेसिपी जिसे अहुना मतन भी कहते हैं आज साथ फूर रेसिपीस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें बिहार का फेमस चमपारण मतन बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है 500 ग्राम कटी हुई प्याज अब इसमें हम कुछ इंग्रीडियंट्स एट करेंगे खड़े मसालों में हम इसमें एट करेंगे दसे बारा लोंग, दसे बारा काली मिच, दाल चीनी के छोटे छोटे पांच से छे टुकडे एक फूल, एक बड़ी इलाइची और दो छोटी इलाइची और एट करेंगे दो तेज़ पत्ते इन तेज़ पत्तों को हमने तोड़ कर एट करना है अब हम इसमें कुछ सुखे मसाले एट करेंगे सुखे मसालों में हमने ली है एक टीस्पून हल्दी पाउडर दो टीस्पून धन्या पाउडर 2 टीसपून लालमीच पाउडर 1 टीसपून कस्मीली लालमीच पाउडर 1,5 टीसपून नमक 1 टीसपून जीरा पाउडर आप यहाँ पर 1 1.5 टीसपून गरम मसाला भी एट कर सकते हैं लेकिन हमने उसे skip किया है और अब हम इसमें एड़ कर देंगे दो लहसुन के गाठिये दिखें यहाँ पर हमें दो लहसुन साबुत एड़ करने है इसी के साथ हम इसमें एड़ कर देंगे एक एक इंच के दो अद्रख के टुकडे और एट करेंगे दो टीस्पून अद्रख लहसुन का पेस्ट इन सारे इंग्रीडियन्ट को हम प्यास के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें एट कर देंगे 100 ml गरम तेल यहाँ पर हमें तेल को अच्छे से गरम करने के बाद ही एट करना है वेसे इसमें सरसो का तेल एट किया जाता है लेकिन हमने इसमें रिफाइंड ओईल ही एट किया है क्योंकि हमने इसमें गरम तेल एट किया है तो हम इसे चमच की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें एट कर देंगे 1 kg मटन मटन को इन सारे इंग्रिजेंट्स के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए हमें इसे मेरीनेट नहीं करना मिक्स करने के बाद हम इसे तुरंधी पका लेंगे डेडिस्नली चमपारन मटन जो है वो मिट्टी के बतन में बनता है इसलिए हमने यहाँ पर एक मिट्टी की हांडी ली है इसमें हमने एड़ किया है एक टेबल स्पून तेल और इस तेल को हम पूरी हांडी में अच्छे से स्प्रेड कर देंगे तेल को अच्छी तरह स्प्रेड करने के बाद हम इसमें एड़ कर देंगे हमारा मटन और अब हम इसमें एड करेंगे तीन छोटी हरी मीच इसी के साथ हम इसमें एड कर देंगे तीन सुखी लाल मीच हमने इसमें बिल्कुल भी पानी एड नहीं किया है अब इसे ढख देंगे और ढखने के बाद हम इसे आटे से सील कर देंगे तो इस तरह से हमने आटे की लोई बना लेनी है और हमने इसको अच्छी तरह से सील कर देना है देखे हम इस तरह से सील करेंगे कि जब यह पकेगा तो पकने के दर्मियान कहीं से भी इसकी स्टीम ना निकले हमने इसे अच्छी तरह सील कर लिया है और अब हम इसे पका लेंगे अब low flame पर इसे एक घंटे के लिए पकाएंगे अगर आपको लगए कि इसमें से कहीं से steam निकल रही है तो आपको इसे आटे से अच्छी तरह कवर कर देना है क्योंकि इसमें से बिल्कुल भी steam बहा नहीं आनी चाहिए अब इसे low flame पर एक घंटे तक हम अच्छी तरह पकने देंगे एक घंटे तक low flame पर पकाने के बाद हम इस हांडी को केरफूली तवे पर रख देंगे और तवे पर रखने के बाद हम इसे low flame पर आधे घंटे के लिए और पकाएंगे तो यहां पर हमने इसे total देड़ घंटे के लिए पका लिया है एक घंटे के लिए low flame पर और आधे घंटे के लिए तवे पर रखने के बाद low flame पर पकाया है और अब हम इसे खोल लेंगे और खोल कर एक बाच चेक कर लेंगे जिसे के आप देख सकते हैं कि हमारा जो मटन है वो अच्छे से गल चुका है अगर आपका मटन इस तेज़ पर गलता नहीं है तो आपने इसको तवेपे से उतार के लो फ्लेम पर 15-20 मिनिट के लिए ढख कर और पका लेना है देखे ज़रूरी नहीं है कि इससे फीसे आटे से कवर करेंगे सिफीसे ढख कर इस पर वजन रख कर और पका लेंगे और अब हमने इसे गेस पर रख दिया है और इसमें ग्रेवी के लिए एड़ करेंगे एक कप पानी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर इसे 5-7 मिनिट के लिए पकाएंगे ग्रेवी के लिए एक कप पानी एट करने के बाद हमने इसे लो फ्लेम पर 5-7 मिनिट के लिए और पका लिया है इसी के साथ हमाने जो चमपारण मतन हुए वो बनकर तयार है अब गेस की फ्लेम को ओफ कर देंगे और इसे गानिश करेंगे हरे धनिये से तो खाने के लिए तैयार है बिहार का फेमस चमपारण मतन या फिर अहुना मतन वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेर और कॉमेंट करें और हमाई चैनल का सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें फिर मिलेंगे जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपि के साथ तब तक के लिए गुडबाई